अच्छाई और बुराई इंसान के कर्मों पर निर्भर करती है। कोई बांस को तीर बनाकर किसी को घायल करता है तो कोई बांस को बांसुरी बनाकर उसमें सुरों को भरता है। यही इंसान की एक अलग पहचान होती है, उसका अपना एक व्यक्तित्व होता है। कहते हैं कि प्यार को प्यार से जीता जा सकता है और ऐसे ही अपने प्यार को बरसाने वाले, अपनी प्यार की सौगात से सबको बांधने वाले कोई और नहीं, हमारे प्यारे chachanehru है। आज विशेषकर बच्चों के प्रति विशेष लगाव और प्रेम के कारण ही chachanehru के जन्म दिवस को बाल दिवस के रूप में मनाते हैं। हेलो एंड welcome friends, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 14 नवंबर यानी बाल दिवस आने वाला है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं अपने चैनल पे आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करती हूँ और आज एक ऐसे वीडियो को लेकर जुड़ी हूँ आपसे और उम्मीद करती हूँ कि आप हमेशा की तरह स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। और आज आपके साथ एक ऐसी वीडियो को लेकर जुड़ रही हूँ जिसमें आप किसी भाषण, अ, या फिर कोई speech यहाँ कहाँ देना हो या कहीं पर भी आपको इस बाल दिवस के ऊपर अगर मंच संचालन करना है तब बखूबी तरीके से किस तरह से कर सकते हैं, यानी इस कार्यक्रम में और जान कैसे ला सकते हैं, अपने सफल संचालन को और अधिक सफल कैसे बना सकते हैं। क्योंकि संचालन तो आप करेंगे लेकिन एक संचालन में जायका कब आता है जब उसमें कुछ बेहतरीन शायरियों का कलेक्शन हो। क्योंकि एक शायरी या ऐसा माध्यम होती है किसी चीज़ में जान ला देती है। सही समय पर सही शायरी का चुनाव करना एक बहुत बड़ी कला होती है, क्योंकि आप अगर किसी शायरी को फिट कर रहे हैं और वो आपके संचालन में बखूबी उस वक्त के लिए परफेक्ट है तो आपके कार्यक्रम में ऐसे ही जान आ जाती है और तालियों की गड़गड़ाहट चारों ओर आपको सुनाई देती है। तो चलिए दोस्तों, बाल दिवस के ऊपर अगर आपको speech देना हो या कहीं पर भी मंच संचालन करना हो तो इस मंच संचालन और speech के लिए तड़के का काम करेगी बेहतरीन शायरियाँ जो मैं आपको एक ही जगह एक ही प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। आज मैं उन बेहतरीन शायरियों का कलेक्शन आपसे शेयर कर रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये खास वीडियो आपके लिए। शायरी नंबर वन, चाहे कितनी भी तरक्की कर लो, चाहे कितनी भी तरक्की कर लो, बन जाओ डॉक्टर, इंजीनियर या कलेक्टर, पर कभी भी कोई इंसान नहीं भूलता है अपने बचपन का मासूम वो कैरेक्टर, मासूम वो कैरेक्टर। शायरी नंबर टू, खिलखिलाती इस महफिल के सितारों, खिलखिलाती इस महफिल के सितारों, आपके लिए दिल में सम्मान बहुत है। मेरे हुनर को देख कर जाना आज, मेरे हुनर को देख कर जाना आज, बेशक बच्चा हूँ पर इरादों में जान बहुत है, जान बहुत है। शायरी नंबर थ्री, वो बचपन की अमीरी न जाने कहाँ खो गई, वो बचपन की अमीरी न जाने कहाँ खो गई, वो दिन भी क्या दिन थे जब पानी, बारिश के पानी में हमारी भी जहाज़ चला करते थे, हमारे भी जहाज़ चला करते थे। शायरी नंबर फोर्थ, आज का दिन बच्चों का, आज का दिन है बच्चों का, कोमल मन सच्ची कलियों का, मन के ये प्यारे सच्चे बच्चे, chachanehru को प्यारे हैं ये बच्चे, प्यारे हैं ये बच्चे। शायरी नंबर फोर्थ, कागज की कश्ती थी पानी का किनारा था, कागज की कश्ती थी पानी का किनारा था, खेलने की मस्ती थी ये दिल भी आवारा था, कहाँ फंस गए हम इस समझदारी के दलदल में, कहाँ फंस गए इस समझदारी के दलदल में, वो नादान बचपन भी कितना प्यारा था, वो नादान बचपन भी कितना प्यारा था। शायरी नंबर सिक्स, वो बचपन का ज़माना भी क्या ज़माना था, वो बचपन का ज़माना भी क्या ज़माना था, हमें तो गर्लफ्रेंड के साथ डेट पर नहीं, हमें तो दोस्तों के साथ खेलने जाना था, खेलने जाना था। शायरी नंबर सेवन्थ, ज़माना पूछता है क्या लेकर आए थे और क्या लेकर जाओगे, ज़माना पूछता है कि क्या लेकर आए थे और क्या लेकर जाओगे, तो हमने भी मुस्कुरा कर कह दिया, एक दिल लेकर आए थे और हज़ारों दिल में जगह बनाकर जाएंगे, हज़ारों दिल में जगह बनाकर जाएंगे। और सबसे आखिरी शायरी है वो आपके लिए कि एक बचपन का एक ज़माना था, बच एक बचपन का ज़माना था, खुशियों का ख़जाना था, एक बचपन का ज़माना था, खुशियों का ख़जाना था, चाहत तो होती थी चांद को पाने की, पर दिल तो तितलियों का दीवाना था, तितलियों का दीवाना था। ऐसा होता है ये प्यारा बचपन और अनोखा होता है ये बचपन, बहुत यादगार होता है। जब हम बड़े हो जाते हैं तो जब भी हम इस बचपन को याद करते हैं तो मन ही मन हमारा दिल मुस्कुराने लगता है, हमारा दिल उन पुरानी यादों को देख कर याद करके खिलखिलाने लगता है। हो भी क्यों ना, ये बचपन बहुत प्यारा होता है। इस बचपन को जीना मतलब ऐसा लगता है कि ज़िंदगी की जितनी भी परेशानियां हों, जितने हम बड़े होते गए, जितने हम समझदार होते गए उतनी ही हम समस्याओं के दलदल में घिसते गए। लेकिन एक बचपन ऐसा होता है जो ना अपना देखता है ना पराया देखता है, न किसी और का देखता है ना दूसरों का देखता है, बस नादान होता है। हर किसी की खुशी में अपनी खुशी को ढूंढता है, ऐसा बचपन होता है। तो ऐसे बाल दिवस जब हमारा आ रहा है तो हम सब बच्चों के साथ मिलकर इस खास दिन को कुछ खास बनाते हैं और इस प्यारे से दिन को chachanehru के नाम पर जो दिन है, इसको हम उस प्यार की सौगात में एक धागे में पिरोकर अपनी प्यार की मिठास को बांटते हुए इस खास दिन को सेलिब्रेट करते हैं। तो आपको फिर एक बार से ढेर सारी शुभकामनाएं इस बाल दिवस की देना चाहूँगी। और दोस्तों, ये शायरियाँ जो थी चुनिंदा, ये आप अपनी भाषण और मंच संचालन में यकीनन देखिए, आप इनका उपयोग करके सही जगह पर सही शायरी का अगर आप उपयोग करेंगे तो आपका संचालन में भी चार चांद लग जाएंगे और आपकी speech में भी चार चांद लग जाएंगे। ये मेरा वादा है आपसे। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि मेरा ये प्यारा सा छोटा सा वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा और इन शायरियों का कलेक्शन भी पसंद आया होगा। तो अगर बस दोस्तों वही कहना चाहूँगी, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और मुझे इसी तरह से सपोर्ट करते रहिए। फिर एक नए वीडियो में आपसे मुलाकात करूँगी, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye, thanks for watching.